Audio Jungle.
Good evening. जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि केंद्र सरकार जो है और रेलवे मंत्रालय 400 स्पेशल ट्रेनें चलाने वाला है उन लोगों के लिए जो कि दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं और अपने राज्य को, अपने घर को नहीं जा पा रहे हैं। तो इसी क्रम में आज सुबह पहली ट्रेन चलाई गई है लॉकडाउन में फंसे प्रवासियों के लिए तेलंगाना से झारखंड के लिए। आज सुबह पहली ट्रेन तेलंगाना से झारखंड के लिए स्पेशल ट्रेन चलाई गई है। तो ऐसे ही लेटेस्ट और आवश्यक अपडेट्स के लिए, आवश्यक जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह की जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हों, ज़रूरी जानकारियां हों, वो आपको लॉकडाउन में तत्काल अवेलेबल हो जाएं। तो चलिए आइए देखते हैं पूरी खबर क्या है। कोरोना संक्रमण के कारण देश भर में जारी लॉकडाउन के बीच विभिन्न शहरों में फंस गए मजदूरों को घर पहुंचाने के लिए आज सुबह पहली ट्रेन चलाई गई है। न्यूज एजेंसी पीटीआई के अनुसार ये ट्रेन तेलंगाना से झारखंड तक के लिए चली है। ये ट्रेन तेलंगाना से लिंगमपल्ली से 1200 प्रवासियों को झारखंड के हटिया तक लेकर के जा रही है। यानी इस ट्रेन में 1200 मजदूर जो हैं, जो कि झारखंड के हैं और तेलंगाना में फंसे हुए हैं, तो उनको तेलंगाना से झारखंड पहुंचाया जा रहा है। इसे शुक्रवार सुबह चार बजकर पचास मिनट पर रवाना किया गया है। ट्रेन में 24 बोगियां हैं और ये अब तक प्रवासियों के लिए शुरू की गई पहली ट्रेन है। तो करीब पाँच हफ्ते के लॉकडाउन में ये पहला मौका है जबकि कोई ट्रेन आम लोगों के लिए चली है। ये कदम हाल में केंद्र सरकार के उस फैसले के बाद आया है जिसमें उन मजदूरों, छात्रों और अन्य लोगों को उनके घरों तक पहुंचाने की इजाज़त दी गई थी जो संक्रमित नहीं है। तो ये पहली ट्रेन आज चली है। इस तरह कुल 400 स्पेशल ट्रेनें चलाने की पूरी जो है प्लानिंग है केंद्र सरकार की और रेलवे मंत्रालय की, और वो विभिन्न राज्यों में फंसे हुए मजदूरों को, प्रवासी मजदूरों को अपने अपने राज्यों में पहुंचाने के लिए चलाई जाएगी। तो इस तरह की लेटेस्ट अपडेट जो भी हो उसकी जानकारी करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। Okay, thank you.